दोस्तों, आज इस वीडियो में हम JOHN WYCLIFFE के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, ये जो JOHN WYCLIFFE हैं वो एक बहुत बड़े राइटर तो नहीं है, लेकिन अगर आप नेट का प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर इसका तैयारी कर रहे हो, तो JOHN WYCLIFFE के बारे में जानना ज़रूरी है। तो इन, इस आज की वीडियो में जो हम वीडियो ये है उसमें हम JOHN WYCLIFFE के से कुछ रिलेटेड जो की फैक्ट्स है हम उनको देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम लोग और आगे ले चलते हैं। जो पहला चीज़, जो पहला पॉइंट है उनके बारे में जानना, वो ये है कि वो लोलार्ड मूवमेंट के फाउंडर थे। तो जो उस वक्त लोलार्ड मूवमेंट चल रहा था, यानी कि एज ऑफ चौसर में जो लोलार्ड मूवमेंट चला उसके वो फाउंडर थे, और इनको मॉर्निंग स्टार ऑफ रिफॉर्मेशन भी बोला जाता था। यानी कि उस वक्त जो सुधार हुए थे, जो सोसाइटी में सुधार हुए थे, उसके ये मॉर्निंग स्टार थे। वो चर्च के, चर्च में जो करप्शन चल रहा था उसके वो अगेंस्ट थे, इसीलिए वो प्रीस्ट बने। कहने का मतलब ये है कि जो एज ऑफ चौसर था उस वक्त चर्च में बहुत ज़्यादा करप्शन था। उस वक्त के जो पादरी थे वो क्या करते थे कि अगर आप कुछ गलत काम करते हो, आपने सपोज that कि आपने चोरी किया और आप प्रीस्ट के पास गए, पादरी के पास गए और आपने बोला कि देखिए हम चोरी किए हैं, तो जो प्रीस्ट होते थे वो बोलते थे कि ठीक है, आप हमें कोई गाय दे दो या भैंस दे दो या कुछ हमको धन दे दो, कुछ पैसे दे दो और हम भगवान से कहकर आपको माफ़ करवा देंगे। तो इस चीज़ की, ये जो गलत चीज़ है जो चर्च में चल रही थी, तो JOHN WYCLIFFE जो थे इस चीज़ के बहुत ज़्यादा खिलाफ थे और इसी कारण उन्होंने क्या किया कि वो प्रीस्ट बन गए। और प्रीस्ट बन के उन्होंने ये सारी चीज़ें बताई कि नहीं, ये जो चीज़ें हैं वो गलत है, ठीक है। प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन जो था वो पंद्रहवीं शताब्दी, यानी कि लोलार्ड मूवमेंट और प्रोटेस्टेंट मूवमेंट एक तरह से सेम है। तो उस वक्त जो प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन चल रहा था वो पंद्रहवीं शताब्दी में चला, लेकिन लोलार्ड जो थे इस पे तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी से ही काम कर रहे थे। ये समाज में यानी कि सोसाइटी में पंद्रहवीं शताब्दी में एक्टिव हुआ, लेकिन इसके ऊपर तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में ही काम किया जा रहा था। जो लोलार्ड थे उनको हेरेटिक बोला जाता था। हेरेटिक एक बैड टर्म है, एक अच्छा टर्म नहीं है, तो लोलार्ड को हेरेटिक बोला जाता था। अब आगे JOHN WYCLIFFE ने क्या किया कि उन्होंने बाइबल को लैटिन से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, जिसको कि हम लोग विक्लिफ बाइबल बोलते हैं। और ये जो बाइबल है उन्होंने वर्नाकुलर लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था। वर्नाकुलर लैंग्वेज का मतलब ये होता है कि जो उस वक्त की, जो उस एज में जो लैंग्वेज चल रही थी उसी को हम लोग वर्नाकुलर बोलते हैं। यानी कि अभी का जो एज है इसमें जिस तरीके का लैंग्वेज यूज किया जा रहा है उसको हम लोग वर्नाकुलर बोलेंगे। तो जो एज ऑफ चौसर में जो लैंग्वेज यूज की जा रही थी उसी लैंग्वेज में उन्होंने बाइबल को लैटिन से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था और इनको ट्रांसलेट करने में 1380 से 1395 तक का समय लगा था, यानी कि 15 साल का समय लगा था।
दोस्तों, इससे ज़्यादा JOHN WYCLIFFE, JOHN WYCLIFFE के बारे में जानना आ, मुझे नहीं लगता कि इम्पोर्टेंट है और इससे ज़्यादा कुछ की फैक्ट आप उनके बारे में जान नहीं सकते हो। तो अब आगे हम लोग कुछ एमसीक्यू देखते हैं जो कि नेट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, who famously wrote the seventh century historical poem the Civil War based on the War of Roses. तो जो वर्क है द सिविल वॉर जो कि सत्रहवीं शताब्दी में लिखा गया था, वो वॉर ऑफ रोजेज पर बेस्ड था और किसने ये वर्क लिखा था? और इसका आंसर है Samuel Daniel. Thomas Rymer was Thomas Rymer was a, तो थॉमस राइमर जो थे वो क्या थे? तो वो एक क्रिटिक थे। Samuel Butler mock heroic narrative poem Hudibras derives it name from. तो सैमुअल बटलर का जो वर्क है हडिब्रस, वो कहाँ से लिया गया है, वो कौन सा हीरोइक नैरेटिव पोएम से लिया गया है जिसका कि नाम है फेरी क्वीन। तो सैमुअल बटलर का हडिब्रस जो वर्क है वो फेरी क्वीन से लिया गया है। Samuel Butler Hudibras is an attack on, तो सैमुअल जो यही वर्क है, जो हडिब्रस वर्क है सैमुअल बटलर के द्वारा, ये किसके ऊपर अटैक है, जिसका कि आंसर है प्यूरिटनिज्म। तो ये जो वर्क है वो प्यूरिटनिज्म के ऊपर अटैक है। Dryden's All for Love is based on which work, तो जो ड्राइडन का वर्क है ऑल फॉर लव, ये किसके ऊपर बेस्ड है, जिसका कि आंसर है एंटोनियो एंड क्लियोपाट्रा, जो कि शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। तो जब आप ये वर्क पढ़ोगे ड्राइडन का ऑल फॉर लव, और जो इसका थीम है वो बिल्कुल एंटोनियो और क्लियोपाट्रा की तरह है। तो दोस्तों आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो यहीं पर समाप्त होता है और वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।